नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो के अंदर चूंकि हम देख रहे हैं rajasthan के कुछ लोक नृत्य, तो उनमें से ही कुछ नृत्य जिनमें से एक चरी नृत्य, डांडिया नृत्य, तेरह ताली नृत्य और एक बम नृत्य, जिनमें से तेरह ताली नृत्य जो कि बाबा रामदेव जी जो rajasthan के सबसे बड़े लोक देवता हैं, उनके वहाँ जो कामड़िया जनजाति के लोगों द्वारा किया जाता है वो नृत्य जिस उसको कैसे करते हैं, उसके अलावा बाकी के जो नृत्य हैं उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कौन से क्षेत्र में किए जाते हैं, वो हम देखेंगे। तो हम लोग देखते हैं चरी नृत्य। तो जो चरी नृत्य है वो किशनगढ़ अजमेर का एक प्रसिद्ध नृत्य है। किशनगढ़ है जो अजमेर के अंदर आता है और किसी जमाने में एक रियासत थी किशनगढ़ अलग से, और किशनगढ़ की ही किशनगढ़ चित्र शैली के बारे में हमने पढ़ा था, जिसका एक बहुत बड़ा चित्र है जिसे rajasthan की मोनालिसा कहा जाता है, बनी ठड़ी का चित्र। तो उस किशनगढ़ के अंदर यह चरी नृत्य किया जाता है। इस चरी नृत्य में बाकियां, ढोल और थाली का प्रयोग किया जाता है, यानी ढोल और थाली का इसके अंदर प्रयोग करते हैं। और जो गुर्जर जाति होती है उस गुर्जर जाति का यह बहुत ही पवित्र नृत्य है, यानी गुर्जर जाति के लोग इस नृत्य को करते हैं। विभिन्न धार्मिक आयोजन, किसी और आयोजन में इस नृत्य को किया जाता है। इसमें स्त्रियां अपने सिर पर सात चरियां रखकर नृत्य करती हैं, यानी कि सात चरियां एक के ऊपर एक रखी जाती हैं। उन चरियों में से फिर सबसे ऊपर वाली जो चरी होती है उस पर उसको काकड़ा के बीज के बीज में तेल डालकर उसे जलाया जाता है। यानी काकड़ा का बीज होता है, एक काकड़ा एक पौधा होता है, उस काकड़ा के बीज का जो तेल होता है उसे डालकर सबसे ऊपर वाली चरी पर जलाया जाता है। उसके बाद इसके अंदर नृत्य किया जाता है। तो चरी नृत्य हम देख सकते हैं, स्त्री सिर पर चरी रखनी होगी, स्त्रियां होंगी, सात चरियां रखते हैं और सबसे ऊपर वाली चरी में अग्नि जलती हुई रहती है। और थाली इत्यादि का प्रयोग इसमें इस तरीके से किया जाता है कि इसके अंदर एक थाली होती है, थाली के ऊपर उसे महिला द्वारा अपने पैरों से उस थाली को के ऊपर पैर रखकर उसको कोने उसके किनारों से उसे चलने का प्रयास करती है महिला। और कई तरह के करतब इसके अंदर चरी नृत्य के अंदर देखे जाते हैं। और गुर्जर जनजाति, गुर्जर जाति के लोग करते हैं और किशनगढ़ अजमेर का ये एक प्रकार से बहुत ही प्रसिद्ध नृत्य है। अगला नृत्य हम देखते हैं डांडिया, जो कि rajasthan और पूरे गुजरात के अंदर बहुत ही प्रसिद्ध नृत्य है। परंतु इस नृत्य के लिए एक चीज हमें याद रखने की जरूरत है कि हालांकि मेवाड़ वाला क्षेत्र गुजरात के बॉर्डर के पास आता है, परंतु rajasthan के अंदर हम देखें तो डांडिया मारवाड़ का एक प्रसिद्ध नृत्य है, क्योंकि जो डांडिया है उसका ओरिजिन rajasthan के अंदर मारवाड़ से होता है, तो मारवाड़ के लोग इस नृत्य को करते हैं। और rajasthan के अंदर जो डांडिया है वो होली के बाद किया जाता है, यानी होली के समय इस नृत्य को किया जाता है। जबकि जो गुजरात है वहां पे चैत जो नवरात्र होते हैं, नवरात्रों के समय डांडिया किया जाता है, परंतु rajasthan का डांडिया होली के बाद किया जाता है। और फागुन की शीतल चांदनी में नर्तक नगाड़ा लेकर मैदान में बैठ जाता है और इस मैदान के बीच के, के चौक के बीच में शहनाई वाले तरह गायक बैठते हैं। इसके अंदर जो नर्तक होते हैं वो नगाड़ा लेकर मैदान में बैठते हैं और जो इस मैदान के जो बीच में शहनाई वाले गवैये वो सभी लोग जो है वो गाते रहते हैं। यानी कुछ लोग बीच में ढोल, नगाड़े, शहनाई ये सब चीजें बजाते रहते हैं। उसमें इसके अलावा जो ख्यात, जो लोक ख्यात, यानी कि लोग जो ख्यात का अर्थ होता है जो जो पौराणिक कथाएँ होती है जो कि बोलियों में चलती रहती थी पुरानी, यानी कि शॉर्ट कहानियों को लय सुर में गाना एक तरीके से ख्यात होता है। तो लोक ख्यातों को पुरुष लय में गाते हैं। इसके अंदर वीर गाथाएँ होती थी स्थानीय राजाओं की या किसी महापुरुष की, उनको गाते हैं। इसके अलावा नर्तक बराबर लय से डांडिया टकराते हुए वृत्त में आगे बढ़ते हैं। तो बीच में लोग बैठकर ढोल नगाड़े बजाते रहते हैं, कुछ लोग गायन करते रहते हैं और जो डांस करने वाले होते हैं वो कि डांडिया टकराते हुए नृत्य में आगे बढ़ते हैं और उसकी जो लय होती है डांस की, वो जो गायन होता है उससे मैच करती हुई होती है। तो हम लोग देखते हैं डांडिया का एक चित्र देख लेते हैं। तो हम देख सकते हैं ये गुजरात का डांडिया है। तो इसी तरीके का rajasthan का डांडिया होता है, उसमें बीच में लोग बैठे हुए होते हैं और चारों तरफ लोग सर्किल बनाकर उसके अंदर डांस करते हैं। और rajasthan का जो डांडिया है उसके अंदर ये है कि बेसिकली पुरुषों द्वारा किया जाता है और मारवाड़ क्षेत्र के अंदर होता है। अगला जो नृत्य है जो कि बहुत ही प्रसिद्ध नृत्य है, तेरह ताली नृत्य, जो कि बाबा रामदेव जो कि rajasthan के बहुत प्रसिद्ध लोक देवता हैं उनके वहां किया जाता है और काफी स्पेशल फीचर्स अपने अंदर रखता है। तो तेरह ताली नृत्य के अंदर मजीरा, तानपुर और चौथारा बाग यंत्र, वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया जाता है। RPSC इस क्वेश्चन को बहुत पूछना प्रसिद्ध करती है कि तेरह ताली नृत्य के अंदर कौन कौन से वाद्य यंत्र प्रयोग होते हैं। तो मंजीरा, जिसके अंदर दो स्टील की प्लेट जैसी दो प्लेटें होती है जिनको आपस में टकराया जाता है हाथ से पकड़कर। तो उसके अलावा तानपुरा और चौतारा, ये तीन वाद्य यंत्र इसके अंदर प्रयोग किए जाते हैं। और इसका जो प्रदर्शन है वो उत्सवों और मेलों में देखने को मिलता है, यानी उत्सव हो कोई बड़ा या कई प्रकार के मेलों में कुछ ये तेरह ताली करने वाली महिलाएँ होती हैं जो कि तेरह ताली का प्रदर्शन करती हैं, वो इस उनका प्रदर्शन किया जाता है। और बेसिकली जो बाबा रामदेव का जो मेला लगता है रुणीचा के अंदर, वहां पर यह नृत्य काफी मात्रा में देखने को मिलता है। इसके अंदर जो नर्तिकियां होती हैं वो ध्वनि की लय को सुनने के पश्चात बैठकर नृत्य करती है, यानी कि ध्वनि सुनकर उसके अनुसार लय बना, बनाकर और नृत्य किया जाता है। सबसे बड़ी बात इस नृत्य की ये है खास बात कि ये जो नृत्य है वो बैठकर किया जाता है, यानी इसके अंदर खड़े होकर डांस नहीं किया जाता है, इस नृत्य को बैठकर ही किया जाता है।
और ये नृत्य जो होता है उसको तेरह ताली इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें तेरह मंजीरों का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें तेरह मंजीरों की आवश्यकता होती है, जिनमें से जो नौ मंजीरे होते हैं उनको लाइन से दाएँ पांव पर बाँध दिया जाता है। आ, उसके अलावा दो मंजीरे होते हैं वो हाथों की कोहनी के ऊपर होते हैं और एक एक मंजीरा होता है वो दोनों हाथों में होता है। तो नौ और दो ग्यारह और दो तेरह, तो तेरह मंजीरे इसके अंदर बांधे जाते हैं, जिनमें से नौ मंजीरे सिर्फ जो दायां पैर है उस पर बाँध दिए, दो कोहनी पे और दो हाथों पे। तो जो दो हाथों के जो मंजीरे होते हैं उनको इन बाकी के ग्यारह मंजीरों से बारी बारी से टकराया जाता है, जिसके कारण ध्वनि उत्पन्न होती है और उसके अनुसार जब वो टकराते हैं तो इससे ऐसा प्रतीत होता है जैसे एक dance किया जा रहा हो। तो ये जो नृत्य है वो मूल रूप से रामदेव जी के मेले के समय देखने को मिलता है और कामड़ जाति के लोग तेरह ताली नृत्य के साथ जो रामदेव जी हैं उनका यशोगान करते हैं। तो हम देख सकते हैं इस नृत्य को। ये महिला है, इसने एक मंजीरा यहाँ बांधा हुआ है, एक इसके यहाँ पे है। उसके अलावा दो मंजीरे कोहनी पर बांधे जाते हैं। उसके अलावा जो नौ मंजीरे हम देख सकते हैं, इसका दायां पांव है, यहाँ पर लाइन से नौ मंजीरे बांधे गए हैं। तो इन दोनों जो हाथ वाले जो मंजीरे हैं उनको बाकी के नौ और दो ग्यारह मंजीरों से टकराया जाता है, जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है और dance फॉर्म के प्रतीत होती है। अगला जो नृत्य है वो है बम नृत्य, जो कि भरतपुर और अलवर क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है। अलवर भरतपुर क्षेत्र rajasthan के पूर्वी प्रदेश प्रवेश द्वार कहलाते हैं और एक प्रकार से जो ब्रज भूमि है उससे थोड़े रिलेटेड है। तो चूंकि ब्रज भूमि है तो होली का जो त्योहार है यहाँ पे ज़्यादा धूमधाम से मनाया जाता है, तो होली के अवसर पर यह नृत्य किया जाता है। तो नई फसल के आने और फागुन की मस्ती पर गाँव में पुरुषों द्वारा यह नृत्य किया जाता है। तो सिर्फ पुरुषों द्वारा यह नृत्य किया जाता है और होली के अवसर पर किया जाता है। और इस नृत्य के अंदर बेसिकली नगाड़े, थाली, चिमटा, ढोलक आदि वाद्य यंत्रों का इसके अंदर प्रयोग किया जाता है। तो इसके अंदर होता है कि लोग आपस में विभिन्न नगाड़ों को टकराते हैं, थालियां, चिमटा, ढोलक, इन सभी वाद्य यंत्रों को बजाते हुए इसके अंदर dance किया जाता है। इसके अंदर कोई एक विशेष रूप से कुछ फॉर्म, dance फॉर्म्स कुछ फिक्स नहीं है। इसके अंदर लोग बस अपनी मस्ती में झूमते हुए, फागुन का उनके ऊपर नशा रहता है, उस मस्ती में झूमते हुए इसके अंदर नृत्य करते हैं। बेसिकली इस नृत्य के अंदर एक बड़ा वाद्ययंत्र होता है जो कि बहुत बड़े नगाड़े जैसा होता है, उसे जिसे कि बम कहा जाता है। तो बम एक बड़ा नगाड़ा होता है जिसे दोनों हाथों के मोटे डंडे से बजाते हैं। तो दोनों हाथों से लोग जो हैं उस बम, बड़े बम को बजाते हैं। उसके अलावा साथ में कुछ छोटे नगाड़े, थाली, चिमटा, ढोलक, ये सभी वाद्य यंत्र बजाए जाते हैं। तो उसके साथ लोग नृत्य करते हैं और इसके साथ में जो बम की ध्वनि है उसके साथ उसके सुर में ताल मिलाकर रसिया का गायन किया जाता है। तो रसिया है वो rajasthan के, पूर्वी rajasthan के लोकगीत होते हैं जो कि विशेषकर होली के अवसर पर गाए जाते हैं। और होली के जो आगमन की खुशी में होली किस तरीके से फलदायी हो लोगों को, उसके अलावा बेसिकली भगवान श्री कृष्ण जिनके लिए होली का त्यौहार बहुत प्रसिद्ध है, तो कृष्ण भगवान के लिए होली गाई जाती है। जैसे आज बिरज में होली रे रसिया, जैसे एक बहुत प्रसिद्ध रसिया है पूर्वी rajasthan का, तो इस तरीके के रसिया इस समय किए जाते हैं। तो जो बम बम बजाते हुए जो रसिया का गायन किया जाता है उसे शॉर्टली साथ में बम रसिया कहा जाता है। तो बम रस नृत्य हमने देखा, भरतपुर और अलवर क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है, पुरुषों द्वारा किया जाता है। बड़ा नगाड़ा जिसे बम कहते हैं उसके साथ मोटे डंडे से बजाते हुए इसे किया जाता है और इसके साथ रसिया गायन किया जाता है जिसे बम रसिया कहते हैं। हालांकि 2013 के आसपास ये क्वेश्चन अभी पूछा गया है। उसके अलावा तेरह ताली नृत्य देखा हमने, जो कि काफी प्रसिद्ध नृत्य है, कामड़ जाति के लोग गाते हैं बाबा रामदेव के मेले के अंदर, और तेरह मंजीरा आपस में टकराए जाते हैं। उसके अलावा हमने डांडिया नृत्य देखा जो कि मारवाड़ का प्रसिद्ध नृत्य है और होली के अवसर पर किया जाता है पुरुषों द्वारा। उसके अलावा हमने चरी नृत्य देखा जिसके अंदर एक के ऊपर सात चरिया रखकर और सबसे ऊपर की चरी में काकड़े के बीच के तेल लगा कर डालकर उसे जलाया जाता है। और गुर्जर जाति के लोग, ये हमें खास बात याद रखनी है, चरी नृत्य किस जाति के लोग करते हैं? गुर्जर जाति के लोग इसे करते हैं। तो इस प्रकार से यह नृत्य इसके अंदर किया जाता है। आ, बाकी कुछ नृत्य शेष हैं जिन्हें हम अगले लेसन के अंदर देखेंगे। धन्यवाद।